उत्तर पूर्वी दिल्ली में हिंसा थमने के बाद अब कई वीडियो शेयर किए जा रहे हैं। ऐसा ही एक वीडियो सामने आया है जिसमें दावा किया जा रहा है कि दंगे फैलाने के लिए मुसलमानों को पैसे बांटे गए थे। 30 सेकंड के इस वीडियो को किसी के घर की छत से शूट किया गया है। वीडियो में नजर आ रहा है कि एक कतार में महिलाएं हैं जिन्हें नोट जैसा कुछ दिया जा रहा है। इस कतार में बच्चे भी हैं, उन्हें भी एक एक नोट दिया जा रहा है। मनदीप टोकस नाम के यूजर ने इस वीडियो को शेयर किया है और दावा किया है कि ये उत्तर पूर्वी दिल्ली में हुई हिंसा के पहले का वीडियो है और मुसलमानों को हिंसा भड़काने के लिए पैसे बांटे गए। इसे बत्तीस हजार लोगों ने अब तक शेयर किया है और पाँच लाख लोगों ने इसे देखा है। इसके अलावा कई अन्य यूजर्स ने भी इसे ऐसे ही दावों के साथ फेसबुक पर शेयर किया है, जिसे चार हजार लोगों ने शेयर किया है। बीबीसी ने इस वीडियो की पड़ताल शुरू की और पता लगाने की कोशिश की कि क्या हिंसा भड़काने के लिए पैसे बांटे गए। हमने इस वीडियो को ध्यान से सुना तो एक आवाज़ सुनाई दी, अल्लाह इन्हें खूब देगा ऐसे इंसानों को जो दूसरों की मदद कर रहा है। देखने में ये जगह हमें उत्तर पूर्वी दिल्ली की लगी, लिहाजा बीबीसी हिंसाग्रस्त इलाकों में पहुंची। कई जगहों से होते हुए हम आखिरकार न्यू मुस्तफ़ाबाद के बाबू नगर इलाके में पहुंचे। बाबू नगर की चार नंबर गली में जब हमने ये वीडियो दिखाया तो लोगों ने बताया कि ये वीडियो उसी गली का है। बाबू नगर में शिव विहार के कई मुसलमान परिवार शरण लेकर रह रहे हैं। कुछ ईदगाह और घरों को शेल्टर होम में तब्दील कर दिया गया है। यहीं रहने वाले हाशिम ने बीबीसी को बताया, हमें ये पता है कि मदद के लिए सौ रुपये पचास रुपये दिए गए। इस गली के साथ आसपास की बाकी गलियों में भी खाने और कुछ पैसे ज़रूरतमंदों को दिए गए। कुछ लोग बाहर से आकर ये कह रहे हैं कि सरदार लोग भी आए थे। रविवार को बांटा, शनिवार को बांटा और तीन चार दिन से लगातार बांटा जा रहा है। सुबह से लेकर शाम तक कोई वक्त तय नहीं है। जब ऐसे लोग मदद के लिए आते हैं तो औरतों और बच्चों को लाइन में लगा लेते हैं। लोग यहाँ खाने का सामान भी बांट रहे हैं। ज़्यादातर पैसे और मदद का सामान महिलाओं और बच्चों को दिया जा रहा है, जिससे जितनी मदद बनती है वो लोग दे रहे हैं। इस गली में ही हम आगे बढ़े तो बड़े बर्तनों में खाना बनता दिखा। मोहम्मद रफ़ीक मंसूरी शरण लेकर रह रहे लोगों के लिए खाने का इंतजाम कर रहे हैं। उन्होंने कहा, मदद में लोग अनाज दे रहे हैं। कई लोग तुगलकाबाद से आकर अनाज दे रहे हैं तो कई दिल्ली की दूसरी जगहों से भी दस बीस किलो अनाज की मदद की जा रही है, ताकि यहाँ जो लोग अपना घर बार छोड़कर आए हैं उन्हें खाना मिल सके। कईयों के छोटे छोटे बच्चे हैं। तो बीबीसी ने अपनी पड़ताल में पाया है कि वीडियो में दावे के मुताबिक दिल्ली में हिंसा भड़काने के लिए पैसे नहीं बांटे गए, बल्कि ये पैसे हिंसा में पीड़ितों की मदद के लिए बांटे गए। साथ ही ये वीडियो शिवपुरी से भागकर बाबूनगर शरण लेने आए परिवारों का है, जिन्हें खाना और दूध और कपड़े भी बांटे जा रहे हैं।